हेलो डिवाइन सोल्स, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि बहुत अच्छे हैं। बिल्कुल आप होप क्या, होप तो कभी छोड़नी नहीं चाहिए। और मेरी भी होप है कि आप बिल्कुल अपनी जर्नी की टूवर्ड्स, अपने री रीयूनियन की तरफ जल्दी जल्दी आगे बढ़ रहे हैं, ठीक है। तो भाई सबसे पहले तो बहुत सारी ब्लेसिंग्स आप लोगों को मेरी तरफ से, मेरी दिव्य शक्तियों की तरफ से, मेरे गार्डियन एंजल्स की तरफ से कि आप हमेशा खुश रहें, इस जर्नी को समझें और बैलेंस में रहें, ठीक है। तो गाइस मैं यहाँ पे ये देखना चाहती हूँ, छोटी सी रीडिंग करेंगे अपन, कि आपके अंदर कौन से ब्लॉकेजेस हैं जो आपकी जर्नी को बहुत डिले कर रहे हैं। ओके, आगे माइकल, जो मेरे व्यूवर्स हैं उनकी जर्नी में क्या ब्लॉकेजेस हैं जो उनकी जर्नी डिले हो रही है। Three of sword, okay, five of wands. हाँ क्या बात है, अब निकल निकल के आ रही है सारी कमियाँ। हम्म, मेरे पार्टनर के अंदर ये कमी है, मेरा पर्सन ऐसा है वैसा है, लेकिन आप क्या हो? आपके अंदर भी तो सब चीज़ें हैं, कमियाँ हैं, ब्लॉकेजेस हैं। आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं या सोलमेट जर्नी में भी हैं तो आपको अपने अंदर के ही ब्लॉकेजेस हील करने होते हैं। और ट्विन फ्लेम जो होते हैं वो तो बिल्कुल बिल्कुल मिरर करते हैं, एग्जैक्ट मिरर करते हैं, द सन. यस, तो आप भाई क्या ब्लॉकेजेस हैं? एस ऑफ वॉन्ड्स। देखो ईश्वर तो चाहता है कि बिल्कुल आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत हो, आपकी जर्नी जल्दी से कंप्लीट हो और आप एक नए फेज़ में आए। भगवान आपके लिए तैयार खड़े हैं एक जादू की छड़ी लिए हुए। देख रहे हो, दे, देख रहे हो, बहुत जल्दी आपकी लाइफ में ये रोशनी लेकर आना चाहते हैं, आपको खुश देखना चाहते हैं। आपकी लाइफ में वो खुशियाँ आएंगी भी, लेकिन कहीं ना कहीं डिवाइन फेमिनाइन से आप लोग क्या गलती करते हो, आपके आपके अंदर की जो कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, इनर कॉन्फ्लिक्ट्स चलते रहते हैं, ठीक है। आपके अंदर की जो ईगो है, ईगो क्या होती है ना, सेल्फ रिस्पेक्ट अलग होती है, ईगो अलग होती है। सेल्फ रिस्पेक्ट रखनी बहुत अच्छी बात है कि आप अगर अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं रखेंगे तो आपके पर्सन भी आपको आ, वो मान सम्मान नहीं देंगे। लेकिन ईगो क्या होती है, कहीं ना कहीं आप अपने फैमिली मेम्बर से, कहीं ना कहीं आप किसी से भी वो चीज़ जो होती है, ईगो प्रॉब्लम अहम आदमी का कि मैं बस जो मैं, मेरे अंदर कहीं ना कहीं वो एनर्जी होती है, हर किसी में होती है, किसी भी आ, आ, तरीके से अगर आप देख सकते हो कि आ, आप जैसे अपने फैमिली मेम्बर से बा किसी कोई ऐसा है कि जो आपसे बात करना चाहता है बट आप उसको इग्नोर कर रहे हो, आप अपनी फैमिली पे ध्यान नहीं दे रहे हो, आप अपने फ्रेंड्स के साथ जो आपसे आपके सोलमेट टाइप के हैं, जो अच्छी एनर्जी के हैं, वो से आप उनसे आप बात नहीं कर रहे हो, तो कहीं ना कहीं आप वो चीज़ें कर रहे हो, यानी कि आपके पर्सन फिर आपसे कैसे बात करेंगे। तो आपको भी जो आपसे अच्छे से बात कर रहा है, जो आपको एक हीलिंग प्रोवाइड कर रहा है, तो उनके साथ तो आपको अच्छे से बात करनी चाहिए ना।
या आपके डीएम ही है सब कुछ। अगर आप अपने डीएम पर ही फोकस रखोगे तो और किसी पर आपका फोकस ही नहीं है, किसी से आप बात ही नहीं करना पसंद कर रहे हो तो फिर यहाँ पर गड़बड़ होती है। ये सबसे बड़ा साइन है डिले का। आप, आपकी जर्नी में डिले क्यों होता है? कहीं ना कहीं आपके अंदर ये जो एनर्जी है, ये जो blockage है, आपको ये बहुत ही ज़्यादा परेशान करता है और आप समझ नहीं पाते हो कि ये blockage कैसे दूर हो। तो ये blockage बहुत ही सिंपल तरीका है। जो भी आपसे अच्छे से बात करे उसके साथ बहुत अच्छे से बात कीजिए और उनको मान दीजिए, सम्मान दीजिए, ताकि वो रिवर्ट बैक आपको मिले ईश्वर की तरफ से। ग्रैटिट्यूड में रहिए। कोई को, कोई राइवलरी की जो भावना है आपके अंदर, क्या कहते हैं, द्वेष की भावना है या उससे एक कंपटीशन की भावना है किसी के आ, साथ, तो वो चीज़ें, वो जो इश्यूज़ हैं आपके अंदर, वो जो blockage क्रिएट करते हैं आपकी जर्नी में, या फिर आप बहुत ही कहीं रिलेशनशिप में रहे हैं, आप बहुत ही हर्ट हो चुके हैं, पेन आपको मिला है, तो कहीं ना कहीं वो हर्ट, वो पेन आपके वुंड्स बन गए हैं, घाव बन गए हैं और वो आपके अभी भरे नहीं हैं, तो वो भी सबसे बड़ा blockage आपके अंदर होता है। तो कहीं ना कहीं आपके अंदर ये blockage है, आपको ये हील करना है, आपको हार्ट चक्र अपना हील करना है जो कि वुंडेड है। आपका इनर चाइल्ड वुंड वुंड्स आपके हो सकते हैं, या आपके जो भी बाद में आपको इस लाइफ के या पास्ट लाइफ के वुंड्स भी आपके स्टोर्ड होते हैं हार्ट चक्रास में। चक्रास में सारे पास्ट लाइफ के, इस लाइफ के सारे स्टोर्ड होते हैं, उसी को तो हील करना होता है। तो जब आप धीरे धीरे हील करते हो, इसलिए तो कहती हूँ भाई पेशेंस की जर्नी है, पेशेंस के साथ चलना है, ये एक दो दिन की जर्नी नहीं है, ठीक है। इसमें आप जितने पेशेंस के साथ चलोगे, जितना जल्दी अपने आप को हील करोगे, तो बहुत जल्दी आपकी हीलिंग होती है। और फिर रीयूनियन किसने रोका? डिवाइन तो खुद कॉलर पकड़ कर लेकर आते हैं अपने आपके पर्सन को, ठीक है। तो डिले यहाँ पर इसलिए हो रहा है। अच्छा ठीक है, ईगो आपको ख़त्म करनी है, सबसे बड़ी बात है। आपको किसी से द्वेष, ईर्ष्या या जलन की भावना या इस तरह की कोई चीज़ें आपके अंदर हैं तो आप उसको रिलीज़ करो, उस पर काम करो, ठीक है। अगर आपका हार्ट चक्रा वुंडेड है तो उस पर काम करो, हील करो उसको। अगर आपको लाइफ में क्लैरिटी चाहिए और आपको क्लैरिटी नहीं मिलती है, नई शुरुआत करना चाहते हैं, क्लैरिटी नहीं मिलती है, आप एक, एक खुशियाँ चाहते हैं अपनी लाइफ में, सबसे बड़ी बात है आपकी लाइफ में at the end of the day ये सन, ये सूर्य, ये रोशनी, ये तरक्की, ये अबंडेंस आपकी लाइफ में, ये रीयूनियन आपकी लाइफ में लिखा हुआ है। तभी ये एंजल्स ने कार्ड दिया है कि ये सब जो डिले हो रहा है ये आपकी जर्नी को डिले करता है। आपको यहाँ तक पहुँचना है, आपको अंधेरे से निकलकर ये सब फेज़ पार करके आपको यहाँ इस रोशनी तक आना है, इस गेट तक आना है, ठीक है। तो आपको ये इन बातों का ध्यान रखना है।
और आपकी लाइफ में एक नई शुरुआत ईश्वर लेकर आएँगे। आपके अंदर के जो भी ब्लॉकेजेस हैं, जो भी पावर्स हैं, ठीक है, वो पावर्स कब आपकी अनफोल्ड होती हैं? जब आपके ब्लॉकेजेस हील होते हैं, आपकी ग्रोथ आप आपकी अपने आप ऑटोमेटिकली होने लगती है। आप इधर सोचते हो, इधर आपका काम बन जाता है। सोचो कितने आप ब्लेस्ड हो, कितने आप पावरफुल हो, कितने आप की जो मैनिफेस्टेशन पावर्स बढ़ जाती हैं। तो आपको हीलिंग ही तो करनी है, हील कर लो यार। एनर्जेटिक एनर्जेटिकली हीलिंग होती है तो फिजिकल वर्ल्ड में वो रियलिटी में आपको दिखने लगता है, ठीक है। एस ऑफ वॉन्ड, बिल्कुल एक नई शुरुआत आपकी लाइफ में लिखी होती है जब आप हील होने लगते हो। ईश्वर खुद वो रिवॉर्ड लेकर आते हैं आपके लिए। तो यहाँ पर ये चीज़ें, एट ऑफ कॉइन्स, आपको क्या करना है? मेहनत करनी है और इस पर मेहनत करेंगे तो आपको गिफ्ट्स मिलेंगे ही मिलेंगे, रिवॉर्ड मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है। तो आपको क्या करना है? अपनी चक्रास हील करने। सबसे पहले तो आपको अपना रूट चक्रा हील करना है। रूट चक्रा पर काम कीजिए। लोअर चक्रा जो है, root chakra, sacral chakra and solar plexus chakra, तीनों चक्रास आपको बहुत अच्छे से हील करने हैं। डिवाइन फेमिनाइंस, तो डिवाइन फेमिनाइंस की एनर्जी में आपको आना है। आप डिवाइन फेमिनाइंस ऑलरेडी हैं, बट आपको सारे धूल मिट्टी अपने अंदर से झाड़नी है, ये नहा लेना है, नहाकर फ्रेश हो जाना है। फिर देखो कितना खुद को अच्छा लगता है, कितना दूसरों को देखकर देखने में अच्छा लगता है, कितना, है ना। जब हम नहा के आते हैं, अच्छे से तैयार होते हैं, दूसरे लोग कैसे अप्रिशिएट करते हैं ना, अरे अच्छी लग रही है। तो आपको खुद को अच्छा लगता है तो दूसरों को क्यों नहीं अच्छा लगेगा? जब आपको खुद को अच्छा लगेगा नहाकर, तो आपके पर्सन को आप क्यों नहीं अच्छे लगेंगे? तो आप अभी मिट्टी में सने हुए हो, धूल में सने हुए हो, आपका पर्सन आपसे दूर भाग रहा है। बेटा इसे झाड़, इसे नहा ले, या तो झाड़ ले अच्छे से, झाड़ोगे तो बहुत टाइम लगेगा, नहा ही लो सीधे चल के घर, है ना। तो इसलिए आपके पर्सन आपसे रन करते हैं, आपको टाइम देते हैं, तू नहा के आ, मैं तेरा वेट कर रहा हूँ। तो यानी कि तू इश्यूज, ब्लॉकेजेस अपनी जर्नी को कंप्लीट कर, हील हीलिंग करके और अवेकंड हो जा, डिवाइन फेमिनाइन की एनर्जी में आ जा, और फिर मैं तेरी तरफ आता हूँ, ठीक है। तो ये है जर्नी, ओके। तो इसमें आपको, सॉरी, इसमें आपको घबराना नहीं है, ओके ओके। तो गाइज ये है आपकी थोड़े से ब्लॉकेजेस। आपको क्लैरिटी भी मिलती है, सब कुछ मिलता है, बट कहीं ना कहीं आपके अंदर का एंगर इशू, ये भी ईगो ही है। एंगर आपके अंदर हो सकता है, ये आपकी जर्नी को डिले करता है। आप गुस्सा, कर्स करना, उसको ब्लेम करना, ये बहुत बड़ा इशू होता है इस जर्नी में कि जज करना, ब्लेम करना अपने पर्सन को। आप देखो, आप दूसरों को कहाँ ब्लेम करते हैं तो आपके पर्सन आपको कहाँ क्यों ब्लेम कर रहे हैं। आप भी कहीं ना कहीं किसी को जज करते हैं तो आपके पर्सन भी आपको जज कर लेते हैं। आप कहीं ना कहीं ब्लेम करते हैं तो आपके पर्सन भी आपको ब्लेम कर देते हैं। आप कहीं ना कहीं एंगर इशू है आपके अंदर तो आपके पर्सन के अंदर भी है। वो अगर आप किसी से गुस्से से बोल रहे हैं तो आपके पर्सन भी आपको गुस्से से बोलेंगे। देखो, है ना।
तो यहाँ पर आपको बैलेंस रखना है। बैलेंस यही तो है ज़िंदगी, बैलेंस होनी चाहिए भाई। गार्डियन एंजल्स, बिल्कुल गार्डियन एंजल्स आप लोगों की हेल्प करने के लिए हैं। आप अपनी गार्डियन एंजल्स को इन्वोक नहीं करते हैं, हेल्प नहीं मांगते हैं, तो कहाँ से आपकी जर्नी कंप्लीट होगी? एंजल्स आपके साथ इसलिए हैं, ईश्वर ने आपके साथ इसलिए भेजे हुए हैं कि आप ऐसे वक्त पे अपने गार्डियन एंजल्स से हेल्प मांगे। नेचर, मदर नेचर बहुत ही अच्छे से हील करती हैं आपको। मदर नेचर में निकलो, आपकी बीमारियां आधी तो वैसे ही ठीक हो जाएंगी। आप उनसे प्यार करके तो देखो, प्रकृति माँ से, प्रकृति माँ तो बहुत अच्छे से हील करती हैं, ठीक है। डिवाइन फेमिनाइंस, एडवेंचर, कहीं बाहर घूमो, मस्ती करो, हवा को महसूस करो, फील करो हर एक चीज़ को, हवा को, धूप को, गर्मी को, चिड़िया की चहचहाट जो होती है उनका म्यूज़िक सुनो, जैसा लगता है जैसे एंजल एक म्यूज़िक सुना रहे हैं, एंजलिक म्यूज़िक ऐसा फील होता है। आप सुनो, उन जो भी पशु पक्षी हैं उनको ध्यान से देखो, हैं इसमें भी वो एक जो आत्मा का जो एक पार्टिकल है उस ईश्वर का इसमें भी है, यानी कि डस्ट पार्टिकल्स हैं हम, तो एक एक पार्टिकल सब में है, यानी कि सब में ओम, सब में भगवान को देखना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ें हैं। आप अपने हर एक किसी से बात करने का मन नहीं करा, कोई बात नहीं, मत करो, लेकिन उसको कर्ज मत करो। प्रोटेक्शन, बिल्कुल आप कभी कभी क्या होते हैं प्रोटेक्शन नहीं लेते हैं, तो प्रोटेक्शन लेना बहुत ज़रूरी है। आर्कएंजल माइकल से इन्वोक करके बोलो, प्लीज़ मुझे सेवन लेयर्स ऑफ प्रोटेक्शन दे दीजिए, मुझे ब्लू डिवाइन लाइट से प्रोटेक्शन दे दीजिए, अपनी गोल्डन सोर्ड से मुझे 24 घंटे के लिए प्रोटेक्शन दे दीजिए। सुबह शाम आप रात सोते टाइम और सुबह उठ के अपने आर्कएंजल माइकल को इन्वोक करो पाँच छः बार और उनको ग्रेटिट्यूड पे करो और उनको उनसे प्रोटेक्शन लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपके आप प्रोटेक्शन नहीं लेते हैं और आपको नेगेटिविटी घेर लेती है। तो अपने एंजल्स को अपने साथ रखो, अपने गार्डियन एंजल्स से बोलो, गार्डियन एंजल्स मैं बाहर जा रही हूँ, आर्कएंजल माइकल मैं बाहर जा रही हूँ, please protect me this time. Purity, बिल्कुल आपको प्योर होना ही पड़ेगा, है ना। तो प्योरिटी में आना है आपको, एंजल्स कह रहे हैं। यस, तभी तो आपकी न्यू बिगनिंग, नई शुरुआत होगी। रिफ्लेक्शन सबसे बड़ा blockage होता है कि हम जैसी थॉट प्रोसेस रखते हैं, हमारा नेगेटिव होता है तो हम नेगेटिव चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं, हम पॉजिटिव हमारा थॉट प्रोसेस होता है तो हम बड़े पॉजिटिव चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं। मेरी बातों में मत जाया करो, कुछ का कुछ निकलता है, तो बस चीज़ों को ध्यान से सुन लिया करो कि हाँ समझ में आ गया। आजकल मेरा ऐसे ही हो रहा है। तो रिफ्लेक्शन यानी कि जैसा आप सोचोगे आउटर वर्ल्ड में आपको वही दिखेगा, समझे। तो अपनी थॉट को ही, अपनी सोच को ही पॉजिटिव कर लीजिए, ताकि आपकी सोच में जब चेंजेस आएंगे तो क्या होगा, परसेप्शन को अपना चेंज करना है, सोच में चेंज लाना है, तो आपको आउटर वर्ल्ड में भी वो पॉजिटिव चेंजेस, आउटकम आपका पॉजिटिव होगा। अपना परसेप्शन ही चेंज करना है, अपनी धारणाएं, अपने बिलीफ सिस्टम को बिल्कुल चेंज करना है। अपने जो पुराना डीएनए है आपका, जो पास्ट लाइफ का है, उसको डिसॉल्व करना है। ओके, इंटेंशन, बिल्कुल एक पॉजिटिव इंटेंशन आपको रखनी है अपनी लाइफ में हमेशा। एक इंटेंशन बहुत ज़रूरी है, संकल्प से शक्ति, ठीक है? संकल्प ही शक्ति है, तो संकल्प जो होगा आपका वही आपकी पावर बन जाएगी, ठीक है? पेशेंस रखना बिल्कुल इस, देखो क्या कह रहे हैं एंजल्स, पेशेंस बहुत ज़रूरी है। ट्रांजिशन बिल्कुल भाई कठिन है जर्नी, सरल नहीं है, बहुत ही कठिन है भाई जर्नी ये। तो अगर इसको कठिन कठिन करके देखेंगे, डिफ़िकल्ट है, बहुत ही इजी नहीं है, तो आपके लिए डिफ़िकल्ट हो जाएगी। अगर आप सोचेंगे ये नहीं कुछ नहीं है, भगवान मेरे साथ हैं, एंजल्स मेरे साथ हैं, तो ये जर्नी बहुत ईजी है मेरे लिए और सब मेरे रास्ते खुलते जा रहे हैं, सारे ऑब्स्टिकल्स दूर हो रहे हैं, सारे ब्लॉकेजेस मेरे दूर हो रहे हैं और मेरे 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 साथ जो मेरे एंजल्स हैं, मेरे साथ जो डिवाइन है, वो हर वक्त मेरे साथ हैं। मेरे तो सारे काम एफर्टलेसली हो रहे हैं। जब आप ऐसे बोलते हो तो फिर बटरफ्लाई बन जाते हो आप, वो पेन when जो आपको मिले हैं ना वो सब भूल जाते हो, ठीक है। जो भी आपका पैशन है उस पर आप काम कीजिए, सैक्रल चक्रा पर काम कीजिए। अगर क्रिएटिविटी को बढ़ाना है तो सैक्रल चक्रा को जागृत कीजिए, तो उस पर पाँच छः मिनट और दस मिनट आप अपना काम कर सकते हैं। चक्रा मेडिटेशन में बीज मंत्र वम, ठीक है। तो अभी के लिए गाइज इतना ही, अपना ख्याल रखिए, take care, bye, God bless you all, love you all. आपकी जर्नी जल्दी कंप्लीट हो, इसी ब्लेसिंग्स के साथ मैं समाप्त करती हूँ रीडिंग को। Good night.